हेलो दोस्तों, एक ही बार में मसे और काले तिल को जड़ से ख़त्म करने का ghareluupay बेहद ही असरदार नुस्खा है। आपके चेहरे, गर्दन, कमर, पीठ, गले इत्यादि जगहों पर हुए मसे को ये नुस्खा जड़ से ख़त्म कर देगा। अगर मेरी बातों पर भरोसा ना हो तो आजमा के ज़रूर देखिए। ये ऐसा नुस्खा है जिसके उपाय करने से आपको निशान तक नहीं पड़ेगा, पर बताए हुए तरीके से ही करना है आपको। ये आजमाया हुआ नुस्खा है, आपको किसी भी तरीके से नुकसान नहीं करेगा। तो इस नुस्खे के लिए आपको सबसे पहले लेना है डिटर्जेंट पाउडर, और हाँ, आपको केवल दो तीन चुटकी पाउडर का इस्तेमाल करना है। और आपको ले लेना है चूना, वही चूना जो पान आदि में लगाकर खाते हैं। आपको जो ये नुस्खा बता रही हूँ उसे एक बार बना लीजिए ताकि बार-बार आपको बनाना ना पड़े। अब इसको बनाने का तरीका जान लेते हैं। इसको बनाने के लिए लेना है आपको एक छोटी कटोरी, और जिस चम्मच से आप खाना खाते हैं उस चम्मच से आधा चम्मच आपको लेना है चूना। और ये चूना ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए, गाढ़ा ही रहे तो ज़्यादा ठीक है। अब उस आधे चम्मच चूने को कटोरी में डाल दें और उसमें दो चुटकी डिटर्जेंट पाउडर डाल दें। केवल दो चुटकी ही डालना है, चाहे कोई भी डिटर्जेंट पाउडर हो। अब अच्छे से कटोरी में रखें। डिटर्जेंट पाउडर और चूना को चम्मच की मदद से क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज अच्छे से मिक्स कर लें। एक बात और, आप सोच रहे होंगे कि हमने गाढ़ा चूना लेने को ही क्यों कहा। देखिए, अगर आप गाढ़ा चूना लेंगे तो जिस मस्से पर लगाएंगे तो वो आपकी स्किन पर फैलेगा नहीं। जब स्किन पर फैलेगा नहीं तो मस्से के अलावा चूना स्किन को काटेगा नहीं। जब स्किन को काटेगा नहीं तो पता ही नहीं चलेगा कि उस जगह पर कभी मसा भी था। लेकिन अगर आप पतला चूना का इस्तेमाल करेंगे तो वो पतला चूना मसे के साथ स्किन को काट कर घाव कर देगा। इसलिए ध्यान से गाढ़ा चूना ही लेना। अब आपका पेस्ट तैयार हो चुका होगा। अब आपके घर में माचिस की तीली तो होगी या टूथपिक तो होगी, बस उसी की मदद से आप सेफ्टी के साथ टूथपिक या माचिस तीली को बने हुए पेस्ट में हल्का सा डुबाएं और मसे के ऊपर ही आराम से लगा लीजिए। आप इस पेस्ट को दिन में दो बार ज़रूर लगा लेना मसे पर। आप देखना कितना भी मसा बड़ा क्यों ना हो, एक हफ्ते के अंदर ही अंदर मसा सूख कर गिर जाएगा और आपकी स्किन पर निशान तक नहीं पड़ेगा। अगर आपका बना हुआ पेस्ट सूख जाए तो दो तीन बूंद पानी की डालकर उस पेस्ट को गीला कर लें और तब फिर लगा लें। अब आप इस पेस्ट को लगाइएगा तो मसे हल्के से नरम हो जाएंगे और उसके बाद में दो तीन दिन में मसे की जो जड़ होती है ना, वो सूखने लग जाएगी। जब तक कि मसा सूख कर गिर ना जाए तब तक चाहे एक दिन लगे, दो दिन लगे, हफ्ते भर लगे, आप इस पेस्ट को लगाते रहना जब तक मसा सूख कर गिर न जाए।
जब आप ये पेस्ट मस्से पर लगाएंगे ना तो जैसे चींटी काटती है तो दर्द होता है, बस उतना ही दर्द होगा आपको। उसके बाद आपको सही लगने लग जाएगा। देखना ये पेस्ट कारगर साबित होगा आपके लिए। दोस्तों, आपको हमारी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।